आइए आज करंट जीके में अपने जो स्टार्ट करने जा रहे हैं वो है एक वायरस, और उस वायरस का नाम है चांदीपुरा वायरस। हेडिंग डाल दीजिए, अब समझ गए होंगे। आज के न्यूज़पेपर में इसकी हेडलाइन है चांदीपुरा वायरस। जैसे कोरोना वायरस आया था ना, उस टाइप का है। आप देख लो, अब आप हैं नहीं पढ़ तो लो। <laughs> चांदीपुरा वायरस चेतावनी जारी कर दी गई है, लेकिन ये वायरस किन को इफेक्ट कर रहा है, किसके द्वारा होता है, इसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। इसके लिए हमें चलना पड़ेगा इसकी हिस्ट्री की तरफ। कहने का अर्थ यह है कि इसका जो पहला मामला आया था, पहला मामला ये 66 में, या आप ऐसे भी कह सकते हो कि ये जो चर्चा में आया था, पहला मामला या चर्चा में आया 1966 में आया था। एक स्थान है चांदीपुर, ठीक है ना, वो चांदीपुरा है, ये चांदीपुर है, चांदीपुर में आया था। और ये जो चांदीपुर जो पड़ता है ये नागपुर के अंदर पड़ता है, और नागपुर महाराष्ट्र के अंदर है, नागपुर महाराष्ट्र के अंदर है। तो समझ गए इसको चांदीपुरा क्यों कहते हैं, ठीक है ना, क्योंकि ये चांदीपुर में इसका मामला आया था, इस कारण से इसको चांदीपुरा कहते हैं। ठीक, अब ये किस टाइप का वायरस है, देखो वायरस क्या है ये आपको बताया हुआ है। वायरस का अध्ययन जो होता है वायरोलॉजी कहलाता है, ये सब आपको बताया हुआ है। वायरस के अंदर क्या क्या चीज़ें होती है वो सब आपको बताई हुई है। बोटनी के अंदर इसको पढ़ाया जाता है, आपको ये बताया जाता है कि वायरस दो प्रकार के होते हैं, एक आरएनए वायरस होता है, एक डीएनए वायरस होता है। तो आपको ये जानकारी होनी चाहिए कि ये कौन सा वायरस है। तो ध्यान रखना ये आरएनए वायरस है। अंदरूनी यदि कोई क्वेश्चन बना तो ऐसे बनेगा, आरएनए वायरस है। मेरी बात की तरफ ध्यान देना आप, ठीक है ना, ये आरएनए वायरस है ये।
क्लियर? अब आप देखिए, पहला मामला तो ये ऐसे आया, उसके बाद ये भारत में फैला 2004 में, 2006 में, 2009 में इसके कुछ मामले हमारे सामने आए। लिखते जाओ इसको, 2004 है, 2006 है और 2019 कर दो इसको, 2019 ऐसे मामले आए। और अब ये 2024 में इसके मामले हमें देखने को वापस मिल रहे हैं। ठीक, अभी जो हाल फिलहाल आप देख रहे हो, वैसे तो पूरा भारत ही है, लेकिन यदि आप देखोगे तो गुजरात में इसके मामले आपको मिल रहे हैं अभी। ठीक है, राजस्थान में एंट्री कर चुका है ये राजस्थान में एंट्री है। तो हालांकि देखो ऐसे तो पूछेगा नहीं कब कब आए, लेकिन एक जानकारी आपको होनी चाहिए कि ऐसे ये फैला। मूल रूप से आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। ठीक है, पहला मामला कहां देखा गया था इसका? महाराष्ट्र के अंदर देखा गया था। समय समय पर आया, 2004 में आया तो वहां भी कोई पहला राज्य होगा, 2006 में आया वहां भी कोई पहला राज्य होगा, 2019 में आया वहां भी कोई पहला राज्य होगा, 2024 में आया वहां भी कोई पहला राज्य होगा, केरल टाइप का कोई भी। ये चीजें आपको नहीं करनी है, समझे ना मेरी बात को? मैं आपको वो बताने जा रहा हूं कि गुत्थम गुत्था नहीं होना है किसी टॉपिक के साथ, उसको आराम से एक्सेप्ट करो। क्या ऐसा क्वेश्चन बन सकता है कि चांदीपुरा वायरस जब 2006 में आया था तो सबसे पहले कौन सा राज्य प्रभावित हुआ था? ईमानदारी से बताइए। क्या ऐसा पूछा जा सकता है कि 2019 में जब ये चांदीपुरा वायरस आया था तो सबसे पहले किस राज्य में आया था? कभी नहीं बनता, कभी नहीं बनता। बहुत ही कोई दुश्मनी निकालनी हो करनी, मैं इसको छोड़ता ही नहीं, तो एक अलग बात है। और जनरली ऐसी घटनाएं घटित होती नहीं है। ये आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि जगह जगह आपको तरह तरह की चीजें देखने को मिलेगी, महाराष्ट्र, गुजरात, केरल, राजस्थान, ऐसे मिलेगा। उलझना नहीं है उसके साथ। आप महाराष्ट्र पर स्टैंड रहिए, 1966 पर स्टैंड रहिए। क्वेश्चन आएगा तो यहीं से आएगा। ये जानकारी हमें देते हैं पुराने आए हुए क्वेश्चन, जैसे स्वाइन फ्लू पे क्वेश्चन आया हुआ है। स्वाइन फ्लू सबसे पहले कब आया था, कोरोना वायरस सबसे पहले कब आया था, वो चीजें ऐसे आई हुई है। समझ में आई? ये जो भी आपको बात बताने जा रहा हूं ये क्या है, हमें पता है इसमें से कहां से क्वेश्चन उठेगा। इसी कारण से ये सबसे बेस्ट टॉपिक बन जाता है हमारा। पता कैसे है? क्योंकि इससे पहले कोरोना वायरस आ चुका है, तो अब हमें ये जानकारी होनी चाहिए कि कोरोना वायरस पे कौन कौन से क्वेश्चन आए थे, समझे? ये जानकारी होनी चाहिए, तब जाके कोई दिक्कत नहीं है। कोरोना वायरस सबसे पहले कहां आया था, ये क्वेश्चन आया हुआ है।
यह आया हुआ क्वेश्चन है और आपके पास इस क्वेश्चन का भी जवाब है कि चांदीपुरा वायरस सबसे पहले कहाँ आया था, ये भी आपके पास जानकारी है। समझे ना बात को, ये ऐसे होता है। फिर ये इस टाइप का, किस टाइप का वायरस है चांदीपुरा वायरस, तो आरएनए वायरस है ये। अब आप देखिए, और हम क्या करें, इससे प्रभावित कौन होता है? वैसे तो देखिए कोई भी प्रभावित हो सकता है, इसमें कोई दो राय नहीं है, कोई लिखा हुआ नहीं है कुछ भी, लेकिन हम मुख्य की बात करते हैं तो 15 वर्ष से कम आयु का बच्चा, 15 साल से कम उम्र का जो बच्चा है वो इससे प्रभावित होता है। ठीक है, आइए अब जो देखिए 1966 में ये कहाँ आया? महाराष्ट्र में। ज्यादा ही कोई आपसे हो तो 2004 में जो ये आया था आंध्र प्रदेश के अंदर आया था। लिखना चाहो तो इसके आगे आप ऐसे लिख सकते हो आंध्र प्रदेश, यदि आप कुछ एक्स्ट्रा करना चाहते हो तो ठीक है। और 2006 में जो आया था ये वापस महाराष्ट्र में आया था। यहां फिर ये गुजरात, और यहां भी अब आपको कहां दिखाई दे रहा है ये गुजरात, राजस्थान, इस तरीके से ये फैल रहा है। यहाँ ऑब्वियसली बात है गुजरात की सीमा को राजस्थान टच करता है तो एंट्री तो होगी ही होगी, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है ये। अब 15 साल से कम उम्र का बच्चा इससे प्रभावित हो रहा है। ठीक है, अब देखिए मैं आपसे कुछ चीजें पूछूंगा, पूछने से पहले मैं इसके लक्षण बताऊंगा। देखिए लक्षण नहीं पूछे जाएंगे आपसे, लक्षण नहीं पूछे जाएंगे, ठीक है। इसका जो लक्षण है, एक जो महत्वपूर्ण लक्षण है वो है इंसेफेलाइटिस। इंसेफेलाइटिस, इंसेफेलाइटिस, ठीक है। एक तो ये क्वेश्चन है, ठीक है। एक कैसे फैलता है, कैसे फैलता है ये, ठीक है ना, कैसे फैलता है ये। तो सबसे पहले हम इंसेफेलाइटिस की बात करते हैं। ये क्या है? हमारे दिमाग में सूजन आ जाएगी, ठीक है, दिमाग में सूजन आ जाएगी, बुखार की स्थिति आ जाएगी, इसे आप दिमागी बुखार भी कह सकते हो। तो इसका इन आपसे अलग से पूछ सकता है, शब्द साइंस में यही होता है, आपसे पूछेगा इंसेफेलाइटिस क्या होता है, ठीक है, दिमागी बुखार, ठीक है ना। तो इसके आगे लिख दीजिए दिमाग में सूजन, स्वेलिंग आ जाएगी। तो अब यदि मैं आपसे एक बात कहूं, मैं आपसे ये कहूं कि इससे कौन सा अंग प्रभावित होता है, ब्रेन, समझ गए ना, ब्रेन प्रभावित होता है इससे। अब बनते ऐसे क्वेश्चन है, ठीक है। एक मक्खी है, इसके द्वारा ये ज्यादा फैलता है, मक्खी है, उस मक्खी का नाम है मादा फ्लेबोटोमाइन, ये नाम रट जाना चाहिए, ठीक है, मादा फ्लेबोटोमाइन मक्खी के द्वारा, ठीक है ना, ज्यादातर, अंडरलाइन कर दीजिए, मादा फ्लेबोटोमाइन मक्खी, इसके द्वारा ये फैलता है, ठीक है। और इसके अलावा एक एडीज मच्छर है, उसका भी नाम सामने आ रहा है, वो भी है। अब जैसे आपके सामने क्वेश्चन आए आप उस तरीके से इसको टैकल करें।
तो ये भी मादा है
कौन सा? हाँ, जो रोग फैलाती है वो फीमेल ही फैलाती है, हमेशा ध्यान रखें। आपको नर कहीं मिला हो तो बता देना, कहीं भी मिला हो तो बता देना, भाई सर जी यहां मिल गया हमें, ये फीमेल फैलाती है। डेंगू देख लो, मलेरिया देख लो, कहीं भी देख लीजिए। तो क्लियर होगी बात सारी। तो अभी तक हमारे सामने ये जानकारी है इसकी चांदीपुरा वायरस की। आगे कोई नई बात आती है? हाँ, एक और, एक संस्थान का नाम चर्चा में आ रहा है, ये संस्थान पूछे जाते हैं, मतलब इसके जो सैंपल है, आपने अखबारों में पढ़ा होगा कि इसके सैंपल जो है, बच्चों के जो ब्लड के सैंपल है, NIV में भेजे जा रहे हैं। NIV आपसे पूछा जा सकता है, NIV कहां है, ये पूछा जा सकता है, ठीक है। National Institution of Virology, English में आप कह सकते हो राष्ट्रीय विषाणु विज्ञान संस्थान। अब ये इंस्टीट्यूट जो है ये आपके चर्चा में, आपसे पूछा जा सकता है ये कहाँ है? ये पुणे के अंदर है, ये पुणे महाराष्ट्र के अंदर है, ये आपसे पूछा जा सकता है, इसकी उम्मीद बनती है। क्लियर हुई जी बात सारी? तो चांदीपुरा वायरस 1966 महाराष्ट्र, ये ज्यादा महत्वपूर्ण है। और भी मैंने आपको बता दिए हैं जगह, जब जब ये आए कौन से स्टेट में पहले बता दिए हैं। हालांकि मेरे लिए सबसे महत्वपूर्ण बात 1966 महाराष्ट्र है। आरएनए वायरस है, ध्यान रखना है। इंसेफेलाइटिस इसका महत्वपूर्ण लक्षण है। दिमाग में बुखार आ जाएगा, दिमाग की सूजन आ जाएगा। हो सकता है आपसे ये क्वेश्चन पूछ ले कि दिमागी बुखार किसे कहते हैं, ठीक है ना, इंसेफेलाइटिस को, ठीक है। प्रभावित की बात करोगे तो या तो ब्रेन दे देगा या तंत्रिका तंत्र दे देगा, नर्वस सिस्टम दे देगा। समझे बात को? अभी इसकी कोई मेडिसिन नहीं है, कोई इलाज नहीं है इसका। अब बाहरी तौर पर तो देखिए, हम जब कोरोना आया था तो आप सोचिए कुनैन का सेवन भी कर रहे थे हम, कुनैन भी ले रहे थे, उससे भी हम सही हो रहे थे, पैरासीटामोल से भी सही हो रहे थे। लेकिन कोई पैरासीटामोल या कुनैन कोई कोरोना की दवाई थोड़ी थी, वो तो बाद में जाकर आई, कोविशील्ड, जिस पर प्रधानमंत्री जी की फोटो थी, आई थी ना वो। अब पता नहीं क्यों नहीं है फोटो, ये मेरे से ज्यादा आप जानते हो। ये है, तो ये तो बाद में आई थी, समझे ना। वर्तमान में इसकी कोई औषधि नहीं है, मेडिसिन नहीं है। इसका कुछ रूप आप ऐसे भी देख सकते हो कि वायरस क्या रूप बदलता रहता है अपना, ठीक है। चलिए जी, अब इसके आगे की बात कल करेंगे। हेलो।